दिल्दी की टिटि सियम मनिश सोधिया के गिरफतारी का मामला अब सुप्रीम कोट पहुँच चका है वहीं सुप्रीम कोट मंगलवार दोपहर तीन बच कर पचास मिनिट पर इस पर सुनवाई करेगी बतादे मनीश सिसोधिया ने शराब घुटाला मामली में अपनी गिरफतारी और CBI जाच के तरीके को सुप्रीम कोट में चुनावी दी है इस पर सिंग्वी ने विनोध दूआ मामले के सुप्रीम कोट के फैसले का हवाला दिया इसके बाद चीफ जस्टिस चंदर चूड ने कहा कि वो मामले की सुनवाई दोपहर तीन बचकर पचास मिनिट पर करेंगे बतादे इससे पहले आपकारी नीटी में कथित फ्रष्टा चार को लेकर दिल्ली के उपमुख्यमंत्री मनीश सिसोधिया को विशेश अदालत ने चार मार्ज तक के लिए CBI की हिरासत में भेश दिया था जाच एजिंसी ने आप नेता को अदालत में पेश किया था और हिरासत में सौपने का अनुरोध किया था मामले को सुनने के बाद विशेश नियाधीश M.K. नागपाल ने सिसोधिया को CBI की हिरासत में भेजने का निर्देश दिया CBI ने 2021-22 की आपकारी मीती को लागू करने में कथित फ्रष्टाचार के सिलसिले में करीब 8 घंटे चली पूष्टाश के बाद रविवार शाम सिसोधिया को गिरफ्तार किया था अदालत में एक घंटे से अधिक समय तक चली सुनवाई के दोरान सिसोधिया के वकील ने कहा कि केंद्रिय जांच एजेंसी निर्वाचित सरकार के पीछे पड़ी हुई है सिसोधिया की ओर से दावा किया गया है कि उनके खिलाफ कोई सबूत नहीं है सिसोधिया के वकील ने उनका पक्ष रखते हुए अधालत से कहा मैं वितमंत्री हूँ मुझे बजट पेश करना है कल ऐसा क्या बदल गया कि वितमंत्री को हिरासत में रखना पड़ा क्या वो आगे उपलब्द नहीं रहेंगे या ये गिरफतारी छिपे हुए मकसद को लेकर की गई है ये मामला एक व्यक्ति और संस्था पर हमला है वहीं CBI के वकील ने दलील दी थी कि गिरफतार किये गए उपमुख्य मंत्री को हिरासत में रखकर मामले में पूश्टाश करने की जरूरत है CBI ने कहा कि सिसोधिया ने दावा किया है कि मामले में उनकी कोई भूमिका नहीं है लेकिन चार्च से ये पता चला है कि उन्होंने व्यक्तिगत रूप से फैस्ट्रेल लिये थे CBI की ओर से ये भी कहा गया है कि सिसोधिया सवालों के ठीक तरीके से जवाब नहीं दे रहे हैं और इसलिए उन्हें पूश्टाश के लिए और समय चाहिए फिलाल इस वीडियो में इतना ही ऐसे ही वीडियों के लिए लोग पत हिंदी को सबस्क्राइब करें